नमस्कार कैसे हैं आप? मूड ठीक है? हाँ? मेरा तो ठीक रहता है आप खुल के लिख रहे हैं आज कल या थोड़ा मतलब दबाव है, प्रेशर है थोड़ा सा? हाँ, थोड़ा सा? तो जनरल मूड है ना देश में लोग थोड़ा गवरा के बोलते हैं आज कल और प्रेसवालों को भी ये लगता है थोड़ा जिजग के काम करते हैं पर हमारी तो पूरी सपोर्ट है आपको आज हम डी मॉनिटाइजेशन जिसको नोट बंदी कहते हैं, नोट बंदी पर हम थोड़ा कहना चाहते हैं देखिए प्रधान मंत्री जी ने देश के युवाओं को देश के छोटे दुकानदारों को middle-sized businesses, small businesses जो इस देश को रोजगार देते हैं उनको वाइदा किया था कि नोट बंदी करके काला धन गायब हो जाएगा नकली नोट खतम हो जाएगे और आतंकवाद पर जबरदस चोट लगेगी और अभी नोट बंदी का रिजल्ट आया है रिजल्ट क्या आया कि पूरा का पूरा पैसा वापिस आ गया दो परसेंट जीडीपी करोणों लोगों का रोजगार और नोट बंदी का कोई भी रिजल्ट नहीं तो सबसे पहले प्रधान मंत्री जी को देश को जवाब देना है देश के युवाओं को जवाब देना है कि बेरोजगारी है हमारे युवा रोजगार चाहते हैं और आपने देश पर इतनी बड़ी चोट क्यों लगाई reasoning क्या थी, logic क्या थी, कारण क्या था कारण मैं आपको बताना चाहता हूँ और हिंदुस्तान के युवाओं को और छोटे दुकानदारों को middle और small size businesses को मैं बताना चाहता हूँ अब अच्छी तरह सुनिए आपके प्रधान मंत्री जी ने हमारे प्रधान मंत्री जी ने नोट बंदी क्यों की उनके सबसे बड़े 15-20 उद्योग पतियों के पास क्रोनी कैपिटलिस्ट के पास जिन्होंने बैंक का पैसा लिया था उनके पास नौन परफॉर्मिंग एसेट्स हैं नरेंद्र मोधी जी ने देश की जनता का पैसा लेकर आपके जेब में से पैसा निकालकर सीधा हिंदुस्तान के सबसे बड़े क्रोनी कैपिटलिस्ट के जेब में डाला ये नोट बंदी का लक्ष था नोट बंदी के समय नरेंद्र मोधी जी के मित्रों ने काले धन को सफेद में बदलने का काम किया उधारन है गुजरात के कौपरेटिव बैंक का उधारन है 700 करोड रुपे अमिद्शा जी जिस बैंक में डिरेक्टर है 700 करोड रुपे उस बैंक में बदला गया तो ये टोटल इसको जुमला भी नहीं कहा जा सकता है इसको स्कैम कहा जा सकता है और नरेंद्र मोधी जी ने बिलकुल सही बात कही थी कि जो 70 साल में हिंदुस्तान में नहीं हुआ जो कोई नहीं कर पाया हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री ने वो निर्ने लिया और देश की एकॉनमी की धजियां उड़ा दी तो नरेंदर मोधी जी को जवाब देना है कि इन्होंने ये क्यों किया देश के युवाओं को कहना है देश के छोटे दुकानदारों को कहना है कि उन्होंने इन लोगों से पैसा चीन कर 15 सबसे अमीर लोगों को क्यों दिया यह में इशू है नोट बंदी का कोई सवाल है आपके नोट बंदी पर हां जी अनियलंबानी जी ने पूरी कॉंग्रेस पार्टी पे मतलब वर डिस्ट्रिक पे डिफरमेशन सूट लगा दिया है लगाईये जितने लगाने लगाईये मगर डिफरमेशन सूट से सचाही नी बनलती लगाईये लगाईये सचाही है कि 15-20 क्रोनी कैपिटलिस के लिए नरेंद्र मोदी जी ने नोट बंदी की और अपने मित्रों को करने के लिए उन्होंने रफायल स्काम किया क्या अह थो प्र्लठाज हो यथ व सबस्केंशत की वहाईये संवा the richest people the most corrupt people in this land change their money from black to white that was the intention फिर से दोर आता हूं नोटबंदी का intention हिंदुस्तान के 15-20 सबसे बड़े क्रोनी कैपितलिस्स को अपने काले धन को सफेद बदलने में मदद ये था नोटबंदी और जो हमारे छोटे बिजनेस वुवैं इसका बिजनेस हैं उनको खतम करके जो चोटे दुकाणदार है उनको खतम करके बड़ी कंपनियों का मदद करने का लक्ष है चोटे दुकांदार मिटल साइस बिजनेस about president तरह सुनो, नोट बंदी कोई गलती नहीं थी, नोट बंदी आपके उपर आक्रमन था, नोट बंदी आपके पैर पर कुलहाडी मारी गई थी, गलत फेहमी में मत आईए, ये गलती नहीं थी, ये जान मुझ के आपको नश्ट करने के लिए, आपको खतम करने के लिए, और सब एक से बड़े Amazon जैसे business किस के लिए रास्ता खोलने का तरीका है एक हां इस वन सब्सक्राइब जाए प्रफ़सर एक प्रफ़सर प्रफ़सर इस एविदेंस दिर इस एविदेंस आविदेंसे अच्ता सब्सक्राइब जाएब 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 जाति है माफी जब मांगी जाती है जब गलती होती है प्रदान मंत्री जी ने जानमूच के किया है प्रदान मंत्री जी का लक्ष था कि हिंदुस्तान के सबसे बड़े करोनी क्यापिटलिस्ट जिन्होंने प्रदान मंत्री जी को मार्केटिंग के पैसे दिलवाए जिनके कारण टेलेविजन पे हर रोज नरेंद्र मोदी जी का चेहरा दिखाई देता है कि उनको पैसा मिले और पैसा कैसे मिले हिंदुस्तान के किसान हिंदुस्तान के महिला हिंदुस्तान के छोटे दुकानदार हिंदुस्तान के मिडल साइज बिजने स्मौल साइज बिजनेस के जेब में से पैसा निकाल के सीधा उनके 15-20 क्रोनी कैपिटलिस मित्रों को मिले system में क्रोनी कैपिटलिस्ट नरेंद्र मोधी जी की marketing करते हैं नरेंद्र मोधी जनता से पैसा छीन कर क्रोनी कैपिटलिस को देते हैं बड़ा simple है पास के सब्सक्राइब करके कांगरेस पार्टी कांगरेस पार्टी के पास कांगरेस पार्टी ने देश को चला कर दिखाया है हमारे मनमोहन सिंग जी जब प्रधान मंत्री थे आप हमारा record देख लीजिए अरुन जेटली जी और नरेंद्र मोधी जी ने हिंदुस्तान की economy को नर्ष्ट कर दिया है हमारे समय धाई लाक करोड रुपया नॉन परफॉर्मिंग एसेट था अज बारा लाक करोड रुपया नॉन परफॉर्मिंग एसेट है क्यों क्योंकि नरेंद्र मोधी जी ने अपने मित्रों की रक्षा की है वन पॉइंट प्रोग्राम है पहले 20 पॉइंट प्रोग्राम हुआ करता था अब वन पॉइंट प्रोग्राम है हिंदुस्तान के क्रोणी capitalist को कैसे मदद की जाए नहीं राफाइल के बारे में देखिए कल कल अरुन जेटली जी ने सवाल पूछे और उस बात को मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि अरुन जेटली जी भी सवाल पूछ सकते हैं तो मैंने अरुन जेटली जी के दुरू नरेंदर मोदी जी को एक option दिया option था कि जरूर सवाल पूछते हैं joint parliamentary committee बैठा के पूछते हैं सब साफ हो जाएगा सब को पता लग जाएगा राफाइल में क्या हुआ मुझे कोई इतराज नहीं है कॉंग्रेस पार्टी को इतराज नहीं है किसी भी उपोजिशन पार्टी को इतराज नहीं है हम सब मांगेंगे 24 गंटे होने वाले है अरुन जेटली जी ब्लॉग लिखने है नहीं रंबे लंबे ब्लॉग लिखले है लिख रहे हैं मगर जॉइंट पार्लेट मेंट्रिक कमेटी के बारे में अरुन जेटली जी ने कुछ नहीं बोला अब मैं समझता हूँ कि अरुन जेटली जी फस गये है क्योंकि पर्मिशन तो नरेंद्र मोधी जी को देनी है अरुन जेटली जी पता नहीं पूछा या ना पूछा शायद वो इतना घबना है कि पूछो भी ना बेसिकली देखिए बेसिकली बहिया देखिए दो-तीन सवाल है राफाइल बड़ा clear cut case है अने लम्मानी जी ने हवाई जहास कभी नहीं बनाया अने लम्मानी जी 45,000 करोड रुपए करजी में है अने लम्मानी जी ने कंपनी कुछी दिन पहले खोली राफाइल कॉंट्राइट से कुछी दिन पहले खोली दूसरी तरफ HL 70 साल से हवाई जहास बना रही है कोई करजा नहीं है हजारों एंजिनियर हैं जो काम करना चाहते हैं छोटा सा सवाल है जो हवाई जहास 520 करोड रुपए कथा उसको आपने 1600 करोड रुपए में क्यों खरीदा किसको फाइदा पहुँचाने के लिए खरीदा अब अरुन जेटली जी उल्टा मुझसे सवाल पूछने पूछ सकते हैं मगर इन तीन सवालों के जवाब तो दीजिए क्लियर कट है और जेपी से लाईए पूरा देश जानना चाहता है कि अनिलम्मानी जी ने और मोधी जी ने क्या डील किये ये ये देखिए देखिए ये ये देखिए ये देखिए ये देखिए सुनिए अब ये सुनिए आपके सवाल के लिए मैं स्पेशल कागज लाया हूँ ये देखिए ये है ये है इंडिया-फ्रांस जॉइन स्टेटमेंट दूरिंग देविजिट अप्राइम मिनिस्टर तो फ्रांस अब अची तरह सुनिए एक सेकिड प्लीज मैं अब अची तरह सुनिए ये प्रदान मंत्री जी जो आज कह रहे हैं कि मुझे बात समझ नही आरी है सुनिए अची तरह सुनिए अची तरह सुनिए and that the aircraft and associated systems and weapons would be delivered on the same configuration as had been tested and approved by the Indian Air Force and that's it point is प्रदान मंत्री जी कि जोइन स्टेटमन में लिखा है कि configuration वही होगा और आज प्रदान मंत्री कुछ और बोल रहे है तो क्या यह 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 व्यक्ती जिसने यह statement दिया था हो लैंड जी के खड़े हो के पास खड़े हो कि क्या वो नरेंद्रमों नहीं नहीं था क्या वो कोई और था इसमें तो clear इसमें तो clear लिखा है कि it is going to be the same configuration so the man is lying okay okay आप आप बिलकुल चुप हो गए आप बिलकुल चुप हो गए कि देखिए देखिए प्रधान मंत्री जी ने पंद्रह लाग रुपए का वाइदा किया प्रधान मंत्री जी ने किसानों को सही दाम देने का वाइदा किया प्रधान मंत्री जी ने बुलिट ट्रेन का मतलब उनके लवाइदे की लिस्ट है तो जो प्रधान मंत्री कहते हैं उसको हम सीरियस नहीं लेते हैं मगर जब प्रधान मंत्री जूट बोलते हैं हम उनके जूट को पकड़ते हैं प्रधान मंत्री जी ने राफाइल में अने लंबानी की मदद करने की कोशिश की बीजेपी के प्रेजिडेंट के कोपरेटिव बैंक में 700 करोड रुपे नोट बंदी का बदला गया बीजेपी ने नोट बंदी से पहले अलग-अलग डिस्ट्रिक्स में ओफिसेज खरीदे तो ये हमारा काम पबलिक को सचाई बताने का है प्रदानमंत्री जी ने स्वयम कहा कि एरक्राफ्ट अलग है और मैंने आपको दिखाया प्रदानमंत्री का स्टेट्मन देख लीजे उसमें क्लियरली बोल रहे हैं कि एरक्राफ्ट इस दे सेम डिफेंस मिनिस्टर एक दिन बोलती है कि हम एरक्राफ्ट का दाम बताएंगे दूसरे दिन बोलती है कि हम एरक्राफ्ट का दाम नहीं बताएंगे और फिर पता लगता है कि एरक्राफ्ट का दाम तीन गुना बढ़ गया तो हमारा सिंपल सवाल है और युवाओं का सवाल है किसानों का सवाल है आपने नरेंद्र मोधी जी ने युवाओं को किसानों को महिलाओं को चोट मारी क्यों मारी कालादन नहीं कम हुआ आतंकवाद कम नहीं हुआ असली नोट गाइब नहीं हुए कोई ना कोई रीजन दो होगा और मैं आपको रीजन बता रहा हूँ रीजन था कि क्रोनी कैपिटलिस्स के जेब में पैसा डालना Thank you very much